Hey guys, welcome back to another video. मैं हूं प्रभाकर और आप देख रहे हैं Prabhakar's POV. तो काफ़ी दिनों के बाद मेरे चैनल पे एक वीडियो आ रहा है एंड आप देख सकते हो आज मेरे साथ क्या है, TVS का ronin 225। तो एक साल हो चुका है लॉन्च हुए हुए एंड आज मैं रिव्यू कर रहा हूँ, सॉरी फॉर that. तो ये है हमारे साथ आज बेस मॉडल है हमारे साथ एंड तीन मॉडल के साथ आती है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, मतलब base model, mid model and top model. तो मैं आज को इस वीडियो पे ये भी बता दूंगा कि आपको अगर आप जाते हो मिड वेरिएंट के साथ या फिर टॉप मॉडल के साथ तो आपको क्या क्या एक्स्ट्रा दिखने को मिलता है कंपेयर टू बेस मॉडल। तो इसी चीज़ के बारे में हम लोग डिटेल में आज बात करेंगे एंड चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। एंड हाँ, और एक चीज़, हंटर हंटर को लेके एंड इसको लेके लोग काफ़ी कंफ्यूज रहते हैं कि वो क्या लें, ठीक है। तो इसके बारे में भी मैं हम आपको लास्ट में बता दूंगा वर्थ it कौन सा ज़्यादा रहेगा आपके लिए, value for money. Okay so all right, चलो स्टार्ट करते हैं फ्रंट लुक से। तो फ्रंट में जैसे आप देख सकते हो काफ़ी न्यू डिज़ाइन एंड काफ़ी न्यू लुक के साथ आती है। एंड ये आप डीआरएल देख रहे हो, सो ये क्या शेप में आप सभी को पता ही होगा, आप देख ही रहे हो टी शेप में। एंड हाँ, थ्रो वगैरह मैं आपको बाद में दिखा दूंगा। आते हैं इंडिकेटर्स पे। तो इंडिकेटर्स आप जैसे कि देख सकते हो एलईडी इंडिकेटर्स काफ़ी सही लग रहा है। एंड हाँ, और एक चीज़ मैं यहाँ पे बता देता हूँ, कंपेयर टू हंटर सही है, नो डाउट। हंटर में आपको हेलोजन मिलते हैं, यहाँ पे आपको एलईडी दिखने को मिल रहा है। फ्रंट लुक काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है। एंड अब आते हैं सस्पेंशन पे। तो जैसे कि आप देख सकते हो फ्रंट में सोआ का सस्पेंशन आपको देखने को मिल जाता है। एंड uh, क्या बोलूँ मैं, not bad. And अब आप सोच रहे होगे कि इस सेगमेंट में ये यूएसडी सस्पेंशन देना सही है या नहीं। कंपेयर अगर मैं अपना बात बोलूँ ना, अभी मैंने इसको राइड किया है around two kilometre, two to three kilometres, तो काफ़ी सही रहा। ऑफ रोडिंग में भी मैंने थोड़ा बहुत इसको राइड किया, मतलब गड्ढे वाले रास्ते थे, सही स, अच्छा वर्क किया वहाँ पे, मुझे कोई दिक्कत दिखने को नहीं मिला। एंड अगर मैं अपना खुद का एक एक्सपीरियंस बताऊँ तो लुक डब्ल्यू पी के सस्पेंशन उससे ये थोड़ा ज़्यादा स्मूथ है, मतलब इसका जो प्ले है ना उन सबसे काफ़ी था, मतलब आपको थ्रो नहीं कर रहा था, बड़े बड़े गड्ढे में थ्रो बैक नहीं कर रहा था। तो मुझे डब्ल्यू पी के सस्पेंशन से ये ज़्यादा बेटर लगा। वैसे डब्ल्यू पी बहुत इससे भी अच्छा ब्रांड है, पर मैं वो चीज़ नहीं बोल रहा हूँ, मैं प्ले के बारे में बात कर रहा हूँ। इसका प्ले ज़्यादा स्मूथ है कंपेयर टू डब्ल्यू पी suspension. तो ठीक है, इसका जो फ्रंट सस्पेंशन है मुझे काफ़ी सही लगा। फ्रंट में आपको एबीएस दिखने को मिलता है एंड रियर में आ, कोई एबीएस नहीं है। तो बेस मॉडल में एंड मिड मॉडल में बस आपको सिंगल चैनल एबीएस मिलता है। एंड जब आप जाते हो टॉप मॉडल में तब आप वहाँ पे आपको डुअल चैनल एबीएस दिखने को मिल जाता है, ठीक है। एंड और एक चीज़, कलर, कलर के बारे में भी हम बात कर लेते हैं। फ्रंट ख़त्म हो चुका है, अब आते हैं कलर्स पे। ओके, कलर्स बेस मॉडल है आज हमारे साथ। तो बेस मॉडल में आपको सिंगल टोन कलर दिखने को मिल जाता है एंड दो दो ऑप्शन आपको दिखने को मिल जाते हैं, रेड ये आप देख रहे हो लाल परी एंड और एक है ब्लैक। तो ब्लैक भी मुझे सही लगा, पर ब्लैक अगर आप लेते हो ना तो ब्लैक आपको कलर दिखने को मिल जाता है सिंगल टोन में। एंड ये जो सीट आप देख रहे हो ना, ये आपको ब्राउन कॉफ़ी कलर का दिखने को मिल जाता है। तो यही है। एंड हाँ, अब बात कर लेते हैं कि top model and mid model में क्या है। सो, वहाँ पे आपको दो दो डुअल टोन कलर दिखने को मिल जाते हैं एंड यस मडगार्ड भी टाइप ऑफ डिफरेंट आपको कलर दिखने को मिल जाते हैं। एंड वन मोर थिंग जो मैंने पहले मिस कर दिया वो है कि ये जो आप सॉकर देख रहे हो ना, ये ब्लैक कलर में, एंड जो आप top model and mid model में जब आप जाओगे ना तो वहाँ पर गोल्डन कलर का सॉकर आपको देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अपीलिंग एंड काफ़ी स्पोर्टी लुक मतलब दिखने को मिल जाता है, ठीक है। एंड हाँ, इसमें कोई आपको एडजस्टेबल सस्पेंशन वगैरह देखने को नहीं मिलता है, ये आप नोटिस कर लेना, ओके। एंड अब बात करते हैं हंटर से क्या डिफरेंस है। तो फर्स्ट एक डिफरेंस मैं आपको बता रहा हूँ, that is कि हंटर में आपको एलॉय मिलते हैं, सॉरी स्पॉक मिलते हैं, यहाँ पे आपको एलॉय व्हील देखने को मिल जाती है, तो ये काफ़ी सही लगा मुझे, ठीक है। एंड नो डाउट काफ़ी अच्छा खासा इसमें ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है कंपेयर टू हंटर, ठीक है। तो और एक चीज़, हंटर में आपको uh, शायद 155 टू 56 mm का that ground clearance देखने को मिलता है, एंड यहाँ पे आपको 181, तो समझ रहे हो कहाँ 155 एंड 81, तो ह्यूज डिफरेंस। तो ऑफ रोडिंग भी आप कर सकते हो नो डाउट, कहीं पे टकराएगी नहीं, मतलब कहीं पे आप ले लेके जा सकते हो विदाउट एनी इशू। बात कर लेते हैं इसके इंजन के बारे में। सो 225 सीसी की ये बाइक है एंड ये पता है पावर कितना देती है, 20 B H P of power. अच्छा, आप इसे कंपेयर मत करना ड्यूक वगैरह से, जस्ट इसे आप कंपेयर कर सकते हो हंटर से, तो ठीक है। हंटर में आपको आ, जो इनिशियल एंड मिड है ना, इससे हल्का ज़्यादा देखने को मिलता है, पर टॉप एंड में हंटर नहीं भाग पाती है। पर इसका टॉप एंड है ना काफ़ी सही है, आप इसे 90 पे इजीली क्रूज़ कर सकते हो विदाउट एनी इशू, 90 पे आराम से ये क्रूज़ कर सकती है, तो सही है ना। हाँ, तो वही twenty B H P of power and ninety metre of torque, तो सही है मैं मेरे हिसाब से विदाउट एनी इशू काफ़ी है ये। रियर टायर के बारे में अगर बात करें ना तो रियर टायर काफ़ी सही है, 130 का आपको रियर टायर देखने को मिल जाता है एंड फ्रंट वाला अराउंड 110, तो नो डाउट ये टायर काफ़ी अच्छे है, off road and on road दोनों में काफ़ी अच्छा काम करेगी। एंड जब मैं इसको ला रहा था इस लोकेशन पे हम जहाँ पे हैं, तो जब मैं आ रहा था ना तो ऑफ रोडिंग भी था थोड़ा बहुत एंड थोड़ा बहुत अच्छे रास्ते भी थे, तो काफ़ी अच्छा प्ले किया रियर सस्पेंशन ने। मतलब अचानक से जब मैं अच्छे रास्ते से गड्ढा वगैरह आया ना तो काफ़ी अच्छा एब्जॉर्ब किया सॉकर ने, सही लगा मुझे। रियर जो सस्पेंशन है ना मुझे काफ़ी सही लगा कंपेयर टू फ्रंट वन। बात करें अगर चेन गार्ड की, तो आप देख रहे हो फुल्ली गार्डेड है। एंड एक चीज़ अच्छा है इसमें जो कि मैं अगर बोलूँ ना, जब आप इसे ऑफ रोडिंग वगैरह पे लेके जाओगे ना तो ज़्यादा मिट्टी वगैरह आपका चेन में नहीं जाएगा। अब बहुत लोग ये सोचेंगे कि ये बेल्ट ड्राइव है, पर ऐसा कोई नहीं है, हार्ले नहीं है, ये <laughs> चेन सिस्टम ही है, पर दिखने में ऐसा लग रहा है। तो काफ़ी अच्छा किया ये कंपनी वालों ने देखे, काफ़ी प्रोटेक्टेड रहेगा आपका जो चेन है। पर वॉश करते वक्त आपको थोड़ा दिक्कत होगा, आपको ये खोल वोल के वॉश करना पड़ेगा अगर आप हार्ड कोर ऑफ रोडिंग करके आते हो कभी, तब थोड़ा बहुत दिक्कत आपको देखने को मिलेगा, पर नॉर्मल डेज़ के लिए काफ़ी है, मतलब काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्टेड रहेगा आपका चेन, ठीक है। एंड फिट एंड फिनिश ना इस बाइक का मुझे काफ़ी सही लगा कंपेयर टू हंटर। हंटर में आपको ज़्यादा एक्सपोज हो जाते हैं, जो वेल्डिंग वगैरह है ना दिख जाता है। एंड ये जो आप फ्रंट पार्ट देख रहे हो ना, इसमें जितना अच्छे से मेंटेन करके दिया है ना कंपनी ने, हंटर में ऐसा नहीं है, एक्सपोज रहता है, दिखने में भी थोड़ा गंदा टाइप लगता है। सो वही। एंड अब आते हैं इसके टैंक पे, तो चौदह लीटर का आपको टैंक देखने को मिल जाता है। यस, एंड ई ट्वेंटी, अब आपको हर एक बाइक में ई ट्वेंटी देखने को मिल जाता है। तो यस, फोर्टीन लीटर का आपको टैंक दिखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी है। हाँ, तो टैंक के बारे में अगर हमने बात कर लिया है तो माइलेज के भी बारे में बात कर लेते हैं। तो अराउंड ये look fifth speed gear box के साथ आती है। यस, इसमें आपको कोई सिक्स स्पीड नहीं मिलता है, ये कोई स्पोर्ट बाइक नहीं है। सो नॉर्मल क्रूजिंग बाइक आप इसे मान सकते हो, daily day to day ride के लिए वन ऑफ द बेस्ट आप मान सकते हो। तो माइलेज के बारे में अगर बात करें तो अराउंड थर्टी टू थर्टी फाइव का माइलेज आपको मिल ही जाएगा विदाउट एनी इशू, ईजिली मिल जाएगा, ठीक है। तो ये माइलेज इस बाइक के साथ मैं एग्री करता हूँ, टू हंड्रेड सी सी के बाइक में आपको थर्टी टू थर्टी फाइव का माइलेज मिल रहा है, ठीक है, सही है। एंड अगर आप अच्छे से चलाते हो तो शायद ज़्यादा मिल जाए, थर्टी एट मिल जाए, पर थर्टी टू थर्टी फाइव मिल ही जाएगा आपको, ठीक है। अब आते हैं इसके कंसोल्स पे। तो इग्निशन ऑन करते ही, हाँ, अब बात कर लेते हैं एक डिफरेंस के बारे में। इसमें आपको कोई कनेक्टिविटी फीचर फीचर देखने को नहीं मिलती है। हाँ, मोड्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं, that is rain mode, urban mode and sport mode, पर इसमें आपको कोई दैट ब्लूटूथ कनेक्टिविटी देखने को नहीं मिलेगी। दैट इज़ वो आपको मिलेगी only on top model. Top model में आपको दैट ब्लूटूथ आप कनेक्ट कर, कर पाओगे एंड ऐप से, तो आप हर एक चीज़ दैट नेविगेशन वगैरह एंड कितना आपका ट्रिप मीटर वगैरह सब आप वहाँ पे सेट कर सकते हो। एवरीथिंग, कॉल वगैरह आएगा तो वो भी दिखा देगा, सो वो आपको पता ही होगा, ठीक है। एंड जिस बेस मॉडल में एंड मिड मॉडल में आपको कोई दिखने को नहीं मिलता है कनेक्टिविटी फीचर्स। और एक चीज़ पहले आप ये देख लो, फिट एंड फिनिश काफ़ी बढ़िया है, ठीक है। प्ले वगैरह काफ़ी सही है। मिरर्स, ये दिख रहा हो मिरर्स काफ़ी यूनिक डिज़ाइन है, ये ये डिज़ाइन काफ़ी यूनिक है टू बी ऑनेस्ट, ठीक है। एंड ये जो आप मीटर देख रहे हो ना, इसको मिडिल में नहीं प्लेस करके थोड़ा साइड में प्लेस किया गया है। एंड कंपनी का ऐसा कहना है कि ज़्यादा विजिबिलिटी इसमें ज़्यादा आती है, ठीक है। मतलब राइड करते वक्त आपको मतलब फटाक से आप यहाँ पे देख पाओगे। जो मिडिल में रहता है ना उसमें थोड़ा दिक्कत होता है, पर इसमें ऐसा कोई दिक्कत नहीं आएगा, कंपनी का ऐसा कहना है। तो इसीलिए उन्होंने इस बाइक पे साइड साइड ये थोड़ा किया है, प्लेस किया है मीटर को, ठीक है। ओके, सो और एक चीज़ जो इसमें आपको मिसिंग मिलता है, टॉप मॉडल में आपको बस मिलेगा एंड मिड मॉडल में भी आपको देखने को नहीं मिलता है, that is that an adjustable levers. Slipper clutch आपको मिल जाता है, यस, आपको ये स्लीपर क्लच बेस मॉडल से लेकर टॉप मॉडल तक में मिल जाता है, पर जब एडजस्टेबल ना, एडजस्टेबल देख लो आप मिसिंग है, तो adjustable levers, brake and clutch, ये दोनों आपको मिलेगा दैट टॉप मॉडल में ही, ठीक है। तो आपको पता चल ही गया क्या क्या डिफरेंस है compare to top model and base model mid model, मैं बता ही दे रहा हूँ आपको। एंड लुक, इग्निशन ऑन करते ही ये जो टी आप देख रहे हो ना एलईडी में, ये जलता है, ठीक है।
ओके, तो आप बताना आपको क्या लगता है, ठीक है। बेस मॉडल का प्राइस अगर प्राइस के बारे में अगर बात करें तो हमारे कलाइन करंट टीवीएस पे one lakh eighty one thousand approx आप देके इसको आप लेके जा सकते हो। मिनिमम डाउन पेमेंट डिपेंड करता है, आपका सिविल अगर अच्छा रहता है तो fifty thousand, fifty to sixty thousand आप डाउन पेमेंट देके, या फिर उससे भी कम, डिपेंड अपॉन सिविल, आपका सिविल कैसा है, दे के आप लेके जा सकते हो, ठीक है। तो आप शोरूम पे ज़रूर जाना, डू विजिट शोरूम। एंड अगर मैं कुछ मिस कर रहा हूँ ना तो आप ज़रूर मुझे बताना, ठीक है। एंड और एक चीज़, हालांकि मैंने बता दिया है, फिर से एक बार मैं रिवाइज़ कर देता हूँ। कंपेयर टू टॉप मॉडल यहाँ पे आपको सिंगल चैनल एबीएस देखने को मिलता है, टॉप मॉडल में आपको डुअल चैनल देखने को मिल जाता है। सिंगल टोन कलर आपको देखने को मिलता है, जो कि टॉप मॉडल में आपको डुअल टोन कलर देखने को मिल जाता है। सीट का भी जो डिज़ाइन है ना, थोड़ा बहुत चेंज आपको देखने को मिलेगा, हाँ फॉर श्योर। एंड जो इसका ग्राउंड क्लियरेंस है ना, ये हंटर से काफ़ी बेटर है। तो आप बताना, साउंड भी मुझे काफ़ी ज़्यादा स्मूथिंग लगा कंपेयर टू हंटर, ठीक है। मेटेलिक ब्लैक कलर का आपको शोकर देखने को मिल जाता है। एंड जो टॉप मॉडल में आप जाओगे ना तो वहाँ पे आपको गोल्डन कलर का शोकर देखने को मिलता है, ठीक है। फ्रंट फ्रंट सस्पेंशन, ठीक है, ये जो आप देख रहे हो ना, यस। एंड uh, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि इसका जो सस्पेंशन है, इसका जो फ्रंट सस्पेंशन है ना कंपेयर टू डब्ल्यू पी, वहाँ पे आपको थोड़ा ऑफ रोडिंग वगैरह पे आप जाओगे, जाओगे ना तो थोड़ा झटके मारते हैं, पर इसका जो है थोड़ा स्मूथिंग मुझे थोड़ा बेटर लगा ऑफ रोडिंग पे। सो ओवरऑल आपको ये रिव्यू कैसा लगा आप मुझे ज़रूर बताना। एंड राइड रिव्यू अगर आप चाहते हो तो आप ज़रूर बताना, मैं राइड रिव्यू लेके आऊँगा। तो उसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। एंड अगर मैं कुछ मिस आउट कर रहा हूँ ना, आप मुझे ज़रूर बताना, ठीक है। एंड यहाँ पे हमने बस काम की बातें की है, जिससे मैं पहले रिव्यू करता था वैसा कोई रिव्यू नहीं लाया हूँ मैं, मतलब ठीक है, बस पॉइंट वाइज हमने बात किया है इस वीडियो पे। सो आपको ये वीडियो कैसा लगा मेक श्योर आप ज़रूर बताना। So till then bye, peace out and ride safe, peace peace peace.